नमस्ते दोस्तों, आज हमने बिल्कुल सिंपल सी lunch ki thali बनाई है, जो अब लोग को बहुत ही पसंद आएँगे। बिल्कुल गांव की तरह बनाया है और दो तरह से हमने सर्व किया है। गांव में जैसे इस तरह से दाल चावल थाली में डालते हैं, सलाद और भुंजिया और डाल के इसे खा लेते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, पेट भी भरता है और ज़्यादा मसाले नहीं होते हैं और ज़्यादा तेल नहीं होता है। बिल्कुल सिंपल सी है और 20 मिनट के अंदर इसे बना के तैयार कर सकते हैं। आज इसी थाली को हम बनाएंगे जो हमारी परफेक्ट lunch ki thali होगी। इसे बिगनर भी बना सकते हैं, बैचलर भी बना सकते हैं, जिनके पास बहुत कम टाइम है और सोच रहे हैं कि क्या बनाए, तो इस थाली को बना के और खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। अगर आपको यह सिंपल सी थाली की recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दाल चावल बनाने के लिए हमने अरहर की दाल ली है। अरहर की दाल बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। अरहर की दाल को पहले तो हम पानी से अच्छे से वॉश कर देंगे ताकि इसमें पॉलिश होते हैं, कलर भी होते हैं जो सारे निकल जाएंगे। और इस तरह से धो लेंगे ना तो देखिए कितने पानी पीले हो जा रहे हैं। तो इस तरह से इसे दो बार तीन बार करके पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि दाल हमारा बिल्कुल फ्रेश हो जाए। दाल को हमने धोया है, देख सकते हैं कितना पानी पीला इसका निकला है। ऐसे ही हमें एक से दो बार इसे धो लेंगे। तो करीबन हमने दो से तीन बार धो लिया है। अब हम दाल में पानी डाल दिए हैं, इसे दस मिनट के लिए इसे तरह रख देंगे ताकि दाल थोड़ा भींग जाए। दाल को बनाने के लिए हमने कुकर लिया, इसमें हम एक चम्मच के करीब रिफाइंड तेल डाल देते हैं। आप चाहें तो घी का भी तड़का लगा सकते हैं। तो तेल हमारा जैसे गर्म हो जाएगा, इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून के करीब जीरा और आधी चम्मच राई के दाने, एक हम सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से चटका लेंगे और ये हमारा तड़का तैयार हो गया है दाल बनाने के लिए। तड़के में हम दाल को भी डाल देते हैं, पानी के साथ ही डाल दिया है हमने दाल को, क्योंकि हमने दाल को अच्छे से धो लिया था। और दाल में हम एक कप के करीब पानी डाल देते हैं ताकि दाल हमारा बिल्कुल अच्छे से पके। तो दाल में हमने पानी डाल दिया है और इसमें हम एक मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक बारीक कट करके छोटे छोटे पीस में डालेंगे। इससे क्या होगा, दाल हमारा थोड़ा सा खट्टा आएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। टमाटर को हमने छोटे छोटे पीस में करके डाल दिया। दाल में हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं और इसमें हम डालेंगे हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर डालने से दाल का कलर अच्छा आता है और इसे डाल के हम मिला लेते हैं। अब इसे हम लीड लगा के और दो सीटी लगाएंगे मीडियम आंच पे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और दो सीटी लगाएंगे। जब तक दाल हमारा पक रहा है तब तक हम चावल की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए हमने चावल लिया है एक कटोरी, इसी से माप करके बनाएंगे तो पानी डालने में आसानी होगी। चावल को हमने बॉल में डाल दिया और इसे हम धो लेंगे। चावल नॉर्मल चावल है जो हम डेली यूज खाते हैं, वही चावल हमने लिया है। तो बस इसे पानी डाल के अच्छे से धो लेते हैं दो बार तीन बार करके। चावल को हमने धो लिया है। अब जितना हमने चावल लिया तो उसमें दो कटोरी हम पानी डाल देंगे और इसे दस मिनट के लिए इसी तरह रख देते हैं कि थोड़ा सा हमारा चावल जो है भीग जाए, क्योंकि भीगे हुए चावल जल्दी पकते हैं और अच्छे से खुले खुले बनते हैं। चावल को रख दिया साइड में। हमने लिया आलू।
आलू को हमने छील के अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसे हम पतले पतले पीस में कट करेंगे। तो इस तरह से हम इसे कट करेंगे, देख सकते हैं। इस तरह से हम देखिए कट कर रहे हैं। इसी तरह से जब हम कट करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। देख सकते हैं लंबे लंबे पीस में हमने कट कर लिया है और इस तरह से सारे आलू को हम कट करके तैयार कर लेंगे। सारे आलू को काटने के बाद हमने बाउल में पानी लिया है, उसमें हम आलू को डाल देंगे। आलू को दो तीन बार धो लेंगे। आलू में बहुत सारे वाइट वाइट पानी होते हैं जिसे हम स्टार्च बोलते हैं, उसे हम धो के निकाल लेंगे। तो हमने तीन से चार बार धो लिया है, पानी बिल्कुल क्लीन हो गया है। देख सकते हैं आलू का पानी बिल्कुल साफ दिख रहा है, आलू भी हमारा बिल्कुल फ्रेश दिख रहा है। तो अभी हम आलू को पानी से छान के रख लेते हैं। तो इस तरह का छन्नी ले लेंगे, इसी पर हम आलू को छान लेते हैं ताकि इसका पानी जो है बिल्कुल अच्छे से निकल जाए। सारे आलू को हमने छान लिया है। जब आलू में पानी नहीं रहेगा ना तो भुजिया बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा, सूखा सूखा बनेगा। चलिए तब तक दाल को देख लेते हैं। तो दाल को विसिल लग गया है, ठंडा हो गया है, इसका लीड हम निकाल लेते हैं। और देखिए दाल में बहुत से भाप आ रहे, देख सकते हैं। दाल हमारा बिल्कुल अच्छे से गल गया, देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा हमारा दाल पक के तैयार हुआ है। इसे हम चमचे से इस तरह से मिला देंगे ताकि दाल हमारा एक सा हो जाए। दाल को बाउल में निकाल लेते हैं। दाल हमारा बिल्कुल अच्छा बन गया, देख सकते हैं। इसका कलर भी देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। तो इसी तरह का दाल चाहिए। चलिए अब हम चावल को बना लेते हैं। तो जो हमने चावल को भिगा के रखा था इसका पानी निकाल देंगे। चावल को बनाने के लिए हमने लिया है कुकर। कुकर में ही चावल बनाएंगे। बिल्कुल हमारा चावल खुला खुला बन के तैयार होगा। कुकर में हमने एक चम्मच देसी घी डाल दिया है। घी डाल के जब बनाते हैं तो अच्छा बनता है चावल। तड़के में हम थोड़ा सा जीरा और चार पांच काली मिर्च डालेंगे। डाल देते हैं इसे और इसे हम चटका लेंगे। तो जीरा राइस बनने के लिए तड़का तैयार है। इसमें हम चावल को डाल देते हैं। चावल को डालने के बाद इसे हम एक दो सेकंड के लिए चमचे से चलाते हुए थोड़ा भून लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है चावल में। तो इसे हम भून लेते हैं। चावल को हमने भून लिया है। चावल हमने जिस कटोरी से लिया था एक कटोरी, उसी कटोरी से नाप के हम डेढ़ कटोरी इसमें पानी डालेंगे। इतना पानी हम डालेंगे तो हमारा चावल बिल्कुल खुला खुला बन के तैयार होगा। तो इसका मेजरमेंट चावल बनाने का परफेक्ट है, जो हमारा चावल बिल्कुल खुला खुला बने। अभी इनको अच्छे से मिला लेंगे और लीड लगा देंगे और मीडियम से भी थोड़ा सा कम हम गैस का फ्लेम रखेंगे और एक सीटी लगाएंगे। चावल जब तक हमारा पक रहा तब तक हमने कढ़ाई को रख दिया है गैस पे आलू की सूखी भुंजिया बनाने के लिए। इसमें हम दो चम्मच के करीब डाल देते हैं ऑयल और इसे हम थोड़ा गर्म कर लेंगे। तेल में हमने एक चम्मच के करीब जीरा डाल दिया है। इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को बीच से चीरा लगा लिया है, इसे हम डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो हल्का से इसे भून लेते हैं। तड़का हमारा तैयार हो गया है। इसमें हम मोटे मोटे पीस में कटे हुए आलू को डाल देते हैं और इसे हम चला लेते हैं। आलू को बीच बीच में चलाएंगे और इसे हम ढक ढक के पकाएंगे। तो इस तरह से बीच में ढकेंगे और आलू को पकाएंगे, फिर चलाएंगे। तो इस तरह से करने से हमारा आलू बहुत ही अच्छा पकेगा। थोड़ा सा इसमें कलर आने तक पहले हम आलू को इसी तरह से भून लेंगे।
तो आलू हमारा फिफ्टी परसेंट पक गया है, इसमें हम नमक डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी। तो नमक हमने स्वाद अनुसार डाल दिया है, जो वीडियो में नहीं दिख रहा है। थोड़ा सा हल्दी कलर के लिए डालें, आधी चम्मच के करीब जीरा पाउडर और आधी चम्मच के करीब हमने काली मिर्च का पाउडर डाला है। इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है, ज़्यादा इसमें मसाले नहीं पड़ते हैं, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। थोड़ा सा अभी हम इसे भूनेंगे, लेकिन अब इसे ढकेंगे नहीं, क्योंकि हमारा आलू जो है फिफ्टी परसेंट पक चुका है। फिफ्टी परसेंट हम पकाएँगे इसी तरह खुले में इसे भूनकर, तभी हमारा भुजिया अच्छा बनेगा। थोड़ी सी हम लाल मिर्च डाल देते हैं, इसे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इधर हमारा चावल भी पक गया है, इसका विसिल निकाल लेते हैं और देखते हैं कि चावल हमारा खुला खुला हुआ कि नहीं। तो चावल बहुत ही गर्म है, मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए चावल कितने खुले खुले हुए हैं। इस तरह से हमने चावल बनाया, परफेक्ट मेजरमेंट था चावल बनाने का, तो बिल्कुल चावल हमारा अच्छा बन के तैयार हुआ है। इधर हमारा आलू का भुजिया बन के तैयार हो गया। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और उसे चलाएंगे और गैस को ऑफ करके इसे हम कुछ देर के लिए ढक देंगे। बहुत ही अच्छा खुशबू आएगा हरे धनिया का। सारी चीज़ें हमारे पक चुके हैं। अब इसकी प्लेटिंग की तैयारी करेंगे, तो उसके लिए हमने इस तरह का प्लेट लिया है और चावल को हमने एक कटोरी में बहुत अच्छे से दबा दबा के रख दिया था, उसे हम इसे प्लेट में सर्व कर देंगे। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा से चावल हमारा निकला, बहुत अच्छा शेप आया है। एक साइड में दाल की कटोरी, भुंजिए की कटोरी रख देंगे। साथ ही में हमने सलाद बनाया था उसे भी हम रख देंगे। थोड़ा सा हम मिक्स अचार रख देते हैं। इसके साथ हम लगा दिए हैं पापड़। और देखिए हमारी पूरी परफेक्ट थाली बन के तैयार हो गई है। थोड़ा सा हमने हरा धनिया डाल दिया है अपने दाल में और एक पुदीने के पत्ते से हम थोड़ा चावल को गार्निशिंग कर देंगे जो दिखने में अच्छा लगे। तो इस तरह से हमारी कंप्लीट lunch ki thali बन के तैयार हो गई। तो इस तरह से हमने दो तरह से सर्व किया है। आपको इसमें से कौन सी थाली अच्छी लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।